अगर आपके बाल समय से पहले सफ़ेद हो चुके हैं तो मुझे इतना तो पता है कि आपके आसपास जो भी लोग होंगे वो लोग यही बोल रहे होंगे कि अब ये बाल वापस से काले नहीं हो सकते, अब ये बाल ऐसे ही रहेंगे। लेकिन यकीन करिए ये एक सिर्फ मिथ है। अगर आपके बाल समय से पहले सफ़ेद हो गए हैं तो वो काले हो सकते हैं और आप अपने प्रीमेच्योर हेयर ग्रेइंग को पूरी तरीके से स्टॉप कर सकते हैं। मैंने खुद किया हुआ है, ये सारी चीज़ें आपको मैं अपने एक्सपीरियंस से बोल रही हूँ। जब मेरे बाल भी सफ़ेद हो रहे थे तो सभी लोग बोल रहे थे कि अब ये वापस से काले नहीं होंगे, लेकिन मेरे बाल वापस से काले हो चुके हैं। अभी आप देख सकते हैं मेरे बाल, आपको एक बाल भी सफ़ेद नजर नहीं आ रहे होंगे। ये देखिए, देखिए एक बाल भी आपको सफ़ेद नजर नहीं आ रहे होंगे। लेकिन कुछ साल पहले ऐसा नहीं था, मेरे बहुत सारे बाल सफ़ेद थे। तो मैंने अपने प्रीमेच्योर हेयर ग्रेइंग को ट्रीट कर लिया है और जो बाल सफ़ेद थे वो वापस से काले हो गए हैं। अगर आप चाहें तो आप भी बना सकते हैं, बस आपको कंसिस्टेंट रहना होगा। जो रेमेडीज मैं शेयर करने वाली हूँ, जो इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं आपको बताने वाली हूँ, उसको आपको बस ध्यान से सुनना है और फॉलो करना है। सुनने से सिर्फ कुछ नहीं होता, सुनिए और उसको फॉलो करिए तो आपको डेफिनेटली रिजल्ट मिलेगा। जब हमारा हेयर फॉलिकल मेलानिन का प्रोडक्शन कम कर देता है तो बाल समय से पहले सफेद हो जाते हैं। और ये जो हेयर मास्क है ये आपके हेयर फॉलिकल में मेलानिन के प्रोडक्शन को इंक्रीज करेगा और आपके बालों को वापस से काला बनाने का काम करेगा। और साथ ही साथ कुछ इसेंशियल न्यूट्रिएंट होते हैं, कुछ विटामिन होती हैं, मिनरल्स होते हैं जिन्हें कंज्यूम करना होता है आपको, और वो जो सर्टेन मिनरल्स और विटामिन्स होती हैं ये आपके हेयर फॉलिकल में मेलानिन के प्रोडक्शन को इंक्रीज करने का काम करती हैं। तो बेसिकली इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ दोनों चीज़ें शेयर करूंगी कि आपको इंटरनली क्या कंज्यूम करना है और एक्सटर्नली क्या अप्लाई करना है अपने बालों को काला बनाने के लिए। नमस्कार, मेरा नाम है गरिमा और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। इस तरीके की बहुत सारी यूजफुल वीडियो शेयर करती हूँ मैं, जो आपके बहुत काम की होती हैं। अगर आपको हेयर केयर, स्किन केयर और हेल्दी हेल्दी डाइट से रिलेटेड वीडियोस देखने में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है तो आप मेरे चैनल से जुड़ जाइए। मेरे चैनल से जुड़ने के लिए आपको सब्सक्राइब करना है मेरे चैनल को, और ये बिल्कुल भी फ्री है, इसमें आपका एक पैसा भी नहीं लगता, ठीक है। फ्री में आपको इतनी यूजफुल वीडियोस मिलने वाली हैं, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन को अगर आपने प्रेस नहीं किया है तो बेल आइकन को प्रेस करिएगा। मेरी वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। जब आप लाइक करते हैं तो एक तरीके से आप मेरी मेहनत को मुझे अप्रिशिएट कर रहे होते हैं। जब आप शेयर करते हैं मेरी वीडियो तो मुझे ग्रो होने में आप हेल्प कर रहे होते हैं। और अगर आपको लगता है कि मैं मेहनत करती हूँ, मेहनत से वीडियोस बनाती हूँ, तो शेयर करने में क्या दिक्कत है, शेयर भी किया करिए मेरी वीडियो, ठीक है। अब चलिए बिना किसी देरी के वीडियो शुरू कर लेते हैं।
इस हेयर मास्क को बनाने के लिए सबसे पहले हमें अनार का छिलका चाहिए। आपको पता है अनार का छिलका हमारे हेयर फॉलिकल के अंदर मेलानिन के प्रोडक्शन को इंक्रीज करने का काम करता है। इसके अंदर बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो कि हमारे हेयर फॉलिकल में होने वाले ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को ख़त्म करने का काम करता है। ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस बहुत बड़ा रीजन होता है प्रीमेच्योर हेयर ग्रेइंग के पीछे। तो ये प्रीमेच्योर हेयर ग्रेइंग का जो सबसे बड़ा रीजन होता है उसको खत्म करने का काम करता है। जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है ये है अनियन का छिलका, लेकिन आपको रेड वाली अनियन का छिलका ही लेना है।
रेड वाली अनियन के छिलके के अंदर एक नेचुरल पिगमेंट होता है, जो पिगमेंट आपके बालों को मिलता है और आपके बाल नेचुरल तरीके से काला होना शुरू हो जाते हैं। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है शिकाकाई। शिकाकाई एक आयुर्वेदिक हर्ब है जो आपके बालों को बहुत सारे फायदे देती है। उनमें से एक फ़ायदा ये भी है कि ये प्रीमेच्योर हेयर ग्रेइंग को ट्रीट करती है। अगर आप लगातार इसका यूज़ करेंगे तो आपके बाल नेचुरल तरीके से काले हो जाएंगे। इसीलिए नेचुरल शैम्पू में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है और नेचुरल शैम्पू आपके बालों को वापस से काला बनाने का भी काम करता है। जो लोग लगातार नेचुरल शैम्पू का, होममेड शैम्पू का यूज़ करते हैं, उनके बाल जल्दी सफ़ेद नहीं होते। पुराने ज़माने के लोगों को आपने देखा होगा, उन लोगों के बाल जल्दी इसीलिए सफ़ेद नहीं होते थे क्योंकि वो लोग नेचुरल शैम्पू का यूज़ करते थे। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट जो मैंने यूज़ किया वो है आंवला। बालों को काला बनाने में आंवला बहुत पावरफुल है। ये आपके हेयर फॉलिकल में मेलानिन को रिफिल करने का काम करता है, साथ ही साथ जो बालों का पिगमेंट है उसको रिस्टोर कर देता है, जिसकी वजह से बाल जल्दी सफ़ेद नहीं होते। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है फेनुग्रीक सीड। फेनुग्रीक सीड के भी बहुत सारे फायदे हैं। ये आपके बालों को नेचुरल तरीके से काला भी बनाता है। Anti bacterial, anti fungal property होती है इसके अंदर, जिससे कि ये डेंड्रफ को भी खत्म करने का काम करता है। इसके अंदर म्यूसिलेज कंटेंट बहुत ज़्यादा होता है, तो ये आपके बालों को मॉइस्चराइज करने का भी काम करता है और साथ ही साथ ये नेचुरल क्लींजर की तरह भी काम करता है। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है बीट रूट पाउडर यानी चुकंदर का पाउडर। आप ताज़ा चुकंदर भी यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। चुकंदर के अंदर आप देख सकते हैं एक नेचुरल पिगमेंट है और ये पिगमेंट हमारे हेयर फॉलिकल्स को मिलता है, तो हेयर फॉलिकल में मेलानिन का प्रोडक्शन इंक्रीज हो जाता है। इसके अंदर बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट भी होते हैं, तो ये हमारे हेयर फॉलिकल में होने वाले ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को खत्म करता है। अब यहाँ पे जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है वो है अखरोट का छिलका। वॉलनट का जो कवर होता है वो आपको यूज करना है। आपको पता है जो वॉलनट का कवर होता है ना, ये आपके बालों को नेचुरल तरीके से काला बनाने का काम करता है अगर आप रेगुलर बेसिस पे यूज करेंगे तो। और साथ ही साथ ये आपके बालों के पिगमेंट को रिस्टोर करने का काम करता है। जल्दी आपके बालों का पिगमेंट लॉस नहीं होता और आपके बाल जल्दी सफेद नहीं होते। आपको क्या करना है, इस तरीके का अखरोट अगर आपको खड़ा मिल जाता है तो इसको तोड़ लेना है। इसके अंदर का जो अखरोट है उसको निकाल लीजिए और इसके छिलके का हमें इस्तेमाल करना है। ये आपको अमेज़न पे मिल जाएगा, लेकिन अगर आपको ये नहीं मिलता है तो भी आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। जो चीज़ें आपके पास हैं, जो चीज़ें मैंने ऑलरेडी यूज़ की हैं, वो सारी चीज़ें आपको आसानी से मिल जाएंगी, तो आप उन्हीं का यूज़ कर लीजिए। जो चीज़ नहीं है आपके पास उसके बारे में बहुत ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। वैसे तो वॉलनट का जो छिलका होता है ये बालों को काला बनाने में बहुत इफेक्टिव है। अगर आपको मिल जाता है तो आप डेफिनेटली इसे यूज़ करिए, ठीक है। अभी आप देख सकते हैं मैंने इसका छिलका निकाल लिया है और जो वॉलनट यानी अखरोट हमने निकाल के रखा है उसको खा जाना है। अखरोट को अगर आप डेली कंज्यूम करेंगे तो भी आपके बालों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, क्योंकि अखरोट के अंदर बहुत सारे इसेंशियल न्यूट्रिएंट होते हैं जो आपके बालों को ग्रो होने में भी हेल्प करते हैं, रिग्रो होने में भी हेल्प करते हैं, बालों को काला बनाने में भी बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं। तो आपको क्या करना है, अखरोट का जो छिलका है उनको इन्हीं सारे इंग्रेडिएंट के साथ कंबाइन कर लेना है। अब हमें इसमें पानी डालना है और इसे अच्छे से बॉयल करना है। बॉयल करने के बाद आपको क्या करना है वो तो आगे मैं बताऊंगी।
लेकिन जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था कि हेयर मास्क लगाने के साथ साथ आपको अपनी डाइट का खास ख्याल रखना है, तो आगे आप पूरी वीडियो देखिएगा क्योंकि आपके साथ मैं एक बहुत ही अच्छा सा ड्रिंक भी शेयर करूंगी। कौन कौन से विटामिन्स और मिनरल्स हमारे बालों को काला बनाने के लिए चाहिए होते हैं उसका नाम भी बताऊंगी, तो आप पूरी वीडियो देखिएगा। ये वीडियो आपके बहुत काम की है। एक्सटर्नल एप्लीकेशन, इंटरनल केयर, दोनों ही चीज़ें बताने वाली हूँ आज की वीडियो में। आप देख सकते हैं मैंने अच्छा खासा पानी इसमें ऐड किया हुआ है। अब क्या करना है आपको कि इसको गैस पे रखना है और इसको तब तक पकाना है जब तक ये रिड्यूस होके हाफ से भी थोड़ा सा कम नहीं हो जाता, क्योंकि हमें इसे बहुत ही कॉन्सेंट्रेटेड फॉर्म में बनाना है। जो जो चीज़ें हमने इसमें ऐड की हैं जब तक उनका एसेंस इस पानी में नहीं आ जाता तब तक हमें इसे पकाते रहना है। देखिए नेचर के पास ना हमारी हर एक समस्या का समाधान होता है, बस या तो हमें वो सारी चीज़ें पता नहीं होती या तो हमारे पास उनको करने के लिए टाइम नहीं होता। दो ही चीज़ें होती हैं। अगर आप नेचुरल चीज़ों का यूज़ करेंगे ना तो आपको कोई भी समस्या नहीं होगी, ना ही हेयर से रिलेटेड, स्किन से रिलेटेड या फिर हेल्थ से रिलेटेड कोई समस्या नहीं होगी अगर आप नेचर को पूरी तरीके से फॉलो करेंगे तो। अब आपको क्या करना है कि जो हमने इसमें वॉलनट का छिलका ऐड किया था, काफ़ी मोटा मोटा होता है, तो उसको आपको क्या करना है कि निकाल लेना है, नहीं तो हो सकता है कि आपका ग्राइंडर टूट जाए। अगर आपका ग्राइंडर थोड़ा सा भी कमज़ोर होगा तो टूट जाएगा। इसीलिए आपको क्या करना है कि वॉलनट का जितना भी कवर है उसको ध्यान से निकाल लेना है, जैसे कि मैंने निकाल लिया है। अब हमें क्या करना है, इसको अच्छे से ग्राइंडर में डाल देना है और ग्राइंड कर लेना है। बस आपको ध्यान रखना है कि ये सारी चीज़ें जब थोड़ी ठंडी हो जाती हैं तभी हमें इसको ग्राइंडर में डालना है, एकदम गरम गरम नहीं डालना है, ठंडा होने का वेट करिएगा, ठीक है। अभी आप देख सकते हैं मैंने इसको ग्राइंडर में डाल दिया है। अब अच्छे से मैं ग्राइंड करके एकदम बारीक सा पेस्ट बना लूंगी। जैसे अभी आप देख सकते हैं इसका बहुत ही अच्छा सा पेस्ट बन के तैयार हो गया है। अब हमें क्या करना है कि मसलिन क्लॉथ की हेल्प से इसको अच्छे से स्ट्रेन कर लेना है ताकि जो भी रेजिड्यू हैं, चंक्स हैं, वो सारे निकल जाएं और आपको बाल धुलते वक्त कोई परेशानी ना हो। आप बाल धुलें और आपके बाल बहुत ही अच्छे से साफ सुथरे हो जाएं। ये जो हेयर मास्क है ये आपके बालों को नेचुरल तरीके से काला बना देगा, लेकिन आपको अपनी डाइट का भी ख्याल रखना होगा। अगर साथ में आप नेचुरल शैम्पू का भी यूज़ करेंगे तो आपके बाल डेफिनेटली बहुत जल्दी काले हो जाएंगे। नेचुरल शैम्पू कैसे प्रिपेयर करना है मैंने ऑलरेडी अपने यूट्यूब चैनल पर शेयर किया है, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। मैंने कई सारी शैम्पूज़ की वीडियो शेयर की है, शैम्पू पाउडर भी शेयर किया है, लिक्विड शैम्पू भी शेयर किया है। तो जितनी भी शैम्पू की वीडियो मैंने शेयर की है सारा आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप उसको ज़रूर चेक करिएगा। क्योंकि जब से मैंने नेचुरल शैम्पू का यूज़ करना शुरू किया है मेरे बाल बहुत जल्दी काले हो गए हैं। तो अगर आप इस हेयर मास्क के साथ साथ नेचुरल शैम्पू का भी यूज़ करते हैं तो आपको ज़्यादा फायदा मिलेगा। इसको अच्छे से पूरे स्कैल्प में और पूरे बालों की लेंथ में लगा लीजिए। लगा के इसको दो तीन घंटे छोड़िएगा। ठंडी के दिन में अगर आप नहीं लगा पा रहे हैं तो चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, इसको गर्मी के दिन में लगा लीजिएगा, या फिर जिस दिन कम ठंडी है उस दिन आप इसको लगा लीजिए अपने बालों में, या आपके बालों के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। लेकिन आप ड्रिंक किसी भी सीज़न में पी सकते हैं, तो इसीलिए ड्रिंक की वीडियो आप ज़रूर देखिएगा। और कौन-कौन से स्पेशल विटामिन्स और मिनरल्स हैं जो आपके बालों को काला बनाने का काम करते हैं वो भी मैं बताऊंगी, तो आप उसको भी ज़रूर देखिएगा।
इस हेयर मास्क को अच्छे से पूरे स्कैल्प में और पूरे बालों की लेंथ में मैं लगा लूंगी। लगा के इसको मैं दो तीन घंटे के लिए छोड़ूंगी, उसके बाद नॉर्मल वाटर से हेयर वॉश कर लूंगी।
ये जो हेयर मास्क है इसको हफ्ते में दो दिन एटलीस्ट आप यूज़ किया करिए अगर आप चाहते हैं कि आपके बाल जल्दी से काले हो जाएं। और बालों को जल्दी से काला बनाने में टाइम लगता है, तो इसलिए पेशेंस ज़रूर रखिएगा आप। आप ये चाहें कि एक महीने दो महीने में मेरे सारे सफ़ेद बाल नेचुरल तरीके से काले हो जाएं तो ये पॉसिबल ही नहीं है, आपको टाइम देना होगा। और साथ ही साथ एक बहुत इंपॉर्टेंट बात का और ख्याल रखना होगा, वो है हमारी डाइट। देखिए, हमारे बालों को वापस से काला बनाने के लिए कुछ पर्टिकुलर विटामिन्स और मिनरल्स चाहिए होते हैं। जब आप अपनी डाइट में ऐसी चीज़ें नहीं खा रहे होते हैं जिनमें वो इसेंशियल न्यूट्रिएंट और विटामिन्स होते हैं, तो आपकी बॉडी में वो उन चीज़ों का लैक होने लगता है और बालों को वो सारे न्यूट्रिएंट नहीं मिल पाते हैं, जिसकी वजह से हेयर फॉलिकल में मेलानिन का प्रोडक्शन बनना बंद हो जाता है या फिर बहुत ही कम हो जाता है और आपके बाल सफ़ेद होने लगते हैं। सबसे पहले मैं आप लोगों को उन इसेंशियल मिनरल्स और विटामिन्स के बारे में बता देती हूँ। उन सारे इसेंशियल न्यूट्रिएंट्स का नाम है कैल्शियम, कॉपर, प्रोटीन, आयरन। बहुत इसेंशियल विटामिन्स भी हैं जैसे जैसे कि vitamin C, vitamin D, vitamin B six, B five, B nine, B twelve. तो अगर आप अपनी डाइट में इन सारे इसेंशियल न्यूट्रिएंट्स को कंज्यूम करते हैं तो आपको बहुत सारे फायदे होंगे, आपके बाल नेचुरली काला होना शुरू हो जाएंगे। तो मैं आप लोगों के साथ एक ऐसा ड्रिंक शेयर करने वाली हूँ जिसमें नेचुरली ये सारी चीज़ें मौजूद हैं।
इस ड्रिंक को बनाने के लिए सिर्फ आपको दो इंग्रेडिएंट की ही ज़रूरत पड़ेगी। सबसे पहला इंग्रेडिएंट है अनार। अनार दाना जो है उसको निकाल लीजिए और इसी का इस्तेमाल करना है हमें। अनार आपको यूथफुल बनाने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। यह आपकी एजिंग की जो प्रोसेस है उसको स्लो डाउन कर देता है, जिसकी वजह से आप लंबे समय तक यंग रहेंगे। और जब लंबे समय तक यंग रहेंगे तो लंबे समय तक आपके बाल काले भी रहेंगे। और साथ ही साथ इसके अंदर बहुत सारे इसेंशियल न्यूट्रिएंट होते हैं जो आपके बालों को काला बनाने के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं। अब यहाँ पे जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है ये है ऑरेंज यानी संतरा। देखिए संतरा बहुत ही रिच सोर्स होता है विटामिन सी एंटीऑक्सीडेंट का। विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट दोनों चीज़ें हमारे बालों को काला बनाने के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं। और भी बहुत सारे इसेंशियल न्यूट्रिएंट होते हैं इन दोनों ही चीज़ों में जो हमारे बालों को नेचुरल तरीके से काला बनाने का काम करते हैं। ठंडी के सीज़न में ये दोनों ही चीज़ें आपको आसानी से मिल जाएंगी। और फिलहाल जब मैं ये वीडियो आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, ठंडी का ही सीज़न है, तो इस सीज़न में आप इन दोनों चीज़ों का इस्तेमाल करके ड्रिंक बनाइए और कंज्यूम करिए। ये जो ड्रिंक है ये विटामिन सी, एंटीऑक्सीडेंट और बहुत सारे इसेंशियल न्यूट्रिएंट का खजाना है जो आपके बालों को ग्रो होने में भी हेल्प करता है और काला बनाने में भी बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। और पीने में स्पेशली बहुत ज़्यादा टेस्टी भी लगता है। बहुत सारे ऐसे ड्रिंक्स भी होते हैं जो हमें टेस्ट में अच्छे नहीं लगते, लेकिन ये जो ड्रिंक है ये टेस्ट में भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। आपको क्या करना है कि ग्राइंडर लेना है, इसमें इन दोनों चीज़ों को डाल देना है, थोड़ा सा पानी डालना है और हमें अच्छे से ग्राइंड कर लेना है। देखिए ग्राइंडर में जूस बनाना ज़्यादा अच्छा होता है क्योंकि इसमें जो फाइबर्स होते हैं वो ख़त्म नहीं होते। अगर जूसर में आप जूस बनाते हैं तो सारे फाइबर निकल जाते हैं, सिर्फ आपको जूस मिलता है। लेकिन इस तरीके से आप अगर ड्रिंक बनाएंगे तो आपका जो फाइबर है वो भी आपको मिलेगा। फाइबर भी हमारे हेल्थ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं क्योंकि ये हमारे गट हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। तो हमें इसे स्ट्रेन नहीं करना है, छान के सब फाइबर निकालना नहीं है, इसे हमें एज it is P जाना है। इसमें बहुत ज़्यादा फाइबर भी नहीं है।
जो फाइबर है वो बहुत ज़रूरी भी है, ठीक है। तो इसलिए आपको इसे छानना नहीं है, इसे इसी तरीके से कंज्यूम करना है। अगर आप डेली पियेंगे तो आपको फ़र्क दो तीन महीने में ही दिखाई देने लगेगा, आपके बाल झड़ना बिल्कुल रुक जाएंगे।
दो चीज़ें होती हैं, एक प्रीमेच्योर हेयर ग्रेइंग, एक मैच्योर हेयर ग्रेइंग। तो जो प्रीमेच्योर हेयर ग्रेइंग होती है वो आपकी एज नहीं है लेकिन फिर भी बाल सफ़ेद हो गए हैं, और मैच्योर हेयर ग्रेइंग वो होती है कि आपकी एज हो चुकी है, अब आपके बाल नेचुरल तरीके से सफ़ेद हो रहे हैं। इस एज में बाल सफ़ेद होते ही हैं। तो दोनों चीज़ों में फ़र्क है। प्रीमेच्योर हेयर ग्रेइंग को आप ट्रीट कर सकते हैं, जो बाल समय से पहले सफ़ेद हैं उन्हें आप काला बना सकते हैं। मैच्योर हेयर ग्रेइंग एक नेचुरल प्रोसेस है, इसको आप स्टॉप नहीं कर सकते, लेकिन इसको आप मिनिमाइज ज़रूर कर सकते हैं, डेफिनेटली आप मिनिमाइज कर सकते हैं। और आपकी जो मैच्योर हेयर ग्रेइंग है उसको आप डिले कर सकते हैं। अगर आप अपने बालों में कुछ भी नहीं लगाते, केमिकल वाली चीज़ें लगाते हैं, ये वो लगाते हैं, तो आपके बाल तीस साल की उम्र में सफ़ेद होना शुरू हो जाएंगे। अगर आप अपने बालों का अच्छे से ध्यान रखते हैं तो आपके बाल पचास साल के बाद जाके सफ़ेद होना शुरू होंगे, वो भी थोड़े मोड़े सफ़ेद होंगे। और अगर आप अच्छे से ध्यान रखेंगे तो आपके बहुत सारे बाल बुढ़ापे तक काले ही रहेंगे, यकीन करिए। पहले ऐसा होता था, लोग नेचुरल चीज़ों का यूज़ करते थे, उन लोगों के बाल आप देखते थे बुढ़ापे में, बहुत बुढ़ापे में जाके सफ़ेद होते थे, इतना जल्दी सफ़ेद नहीं होते थे। जैसे कि मैंने बताया कि आपके बालों को बहुत सारे इसेंशियल न्यूट्रिएंट की ज़रूरत होती है मेलानिन को बनाने में, मतलब हेयर फॉलिकल में मेलानिन को बनाने में बहुत सारे विटामिन्स और मिनरल्स की ज़रूरत होती है। तो मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर ना एक बहुत ही अच्छा सा केराटिन प्रोटीन पाउडर शेयर किया है, जिसके अंदर ये सारे एसेंशियल न्यूट्रिएंट हैं। ये रहा वो वीडियो, अगर आपने इस वीडियो को नहीं देखा है तो यहाँ पे क्लिक करिए और इस वीडियो को अभी देखिए। ये जो वीडियो है ये आपके बहुत काम की है। इस पाउडर को कंज्यूम करने से आपके बाल रिग्रो भी करेंगे और काले भी होंगे। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड स्टे हैप्पी।